अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हूं मैं आप लोगों के लिए Saudi Arab की बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स लेकर। और दोस्तों आज की इस वीडियो में जो भी अपडेट्स हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहली अपडेट Saudi Arab की javajaat की तरफ से है और यह अपडेट Saudi Arab के Huroob को लेकर है। दोस्तों ज़्यादातर केसेस में होता क्या है कि अगर कोई बंदा Saudi Arab में New Visa पर आता है और New Visa पर आने के बाद जैसे कि मान लीजिए उसको अपना काम पसंद नहीं आता जिस काम पर वो आया है, या फिर इसके अलावा वो जिस कफिल के पास आया है उस कफिल से उसकी नहीं बनती है, तो उसके बाद वो बंदा उस कफिल के पास से भाग जाता है। उसके बाद Saudi Arab में अगर उसका कोई दोस्त या फिर रिश्तेदार रह रहा होता है तो उसके पास चला जाता है। उसके पास जाने के बाद वो वहीं पर काम करने लगता है अपने कफिल से छिपकर। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर जो नॉर्मली कफिल क्या होते हैं वो उस बंदे को भगोड़ा डिक्लेयर कर देते हैं, यानी कि उसको Huroob की कैटेगरी में डाल देते हैं। उसके बाद में अगर कोई भी पुलिस यानी कि Saudi Arab की पुलिस आपको अरेस्ट करती है तो सबसे पहले आपको डिटेंशन सेंटर में डालती है। उसके बाद अगर आप पुलिस के द्वारा अपनी कंट्री को डिपोर्ट कर दिए जाते हैं तो डिपोर्ट कर देने के बाद आपके ऊपर बैन लगा दिया जाता है और इस बैन का शिकार ज़्यादातर New Visa वाले लोग ज़्यादा होते हैं। तो दोस्तों जब आप लोगों के ऊपर यहाँ पर एक Huroob लग जाता है तो Huroob को remove करवाने में आप लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर Saudi Arab की javajaat ने बताया है कि अगर आप लोग इन सारे रूल्स को फॉलो करेंगे तो आप अपने ऊपर लगाए गए किसी भी तरीके के Huroob को सिंपली remove करवा सकते हैं अपने ऊपर से। दोस्तों Huroob को कैसे remove करवाना इसकी बात हम बाद में करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको जानना यह जरूरी है कि रियलिटी में Huroob होता क्या है। दोस्तों जैसे कि मान लीजिए आप Saudi Arab में आते हैं और अपने कफिल के पास से भागकर किसी दूसरी जगह पे काम करने लगते हैं और आपके कफिल को पता भी नहीं होता कि आप कहां पर काम कर रहे हैं, यानी कि आप अपने काम से एब्सेंट हो जाते हैं। उसके बाद में जो आपका कफिल है वो आपकी रिपोर्ट Saudi Arab की मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर में कर देता है। वहां पर जब आपकी रिपोर्ट होती तो वहां से आप Huroob की कैटेगरी में डाल दिए जाते हैं, यानी कि आप एक तरह के भगोड़े साबित कर दिए जाते हैं। लेकिन अब दोस्तों अगर हम बात करें कि आप अपने ऊपर लगाए गए Huroob को कैसे remove करेंगे तो इसके बहुत सारे तरीके हैं। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहला तरीका है अपनी स्पॉन्सरशिप या फिर अपने इकामा को ट्रांसफर करके। दोस्तों Saudi Arab में न्यू रूल आने के बाद अगर आपके ऊपर Huroob लगा दिया जाता है तो उस Huroob लगने के 60 दिन के अंदर आपका जो करंट कफिल है उसके इन्वॉल्वमेंट के बिना ही आप अपने इकामा को ट्रांसफर कर सकते हैं। और जब एक बार आपका इकामा ट्रांसफर हो जाता है उसके बाद दोस्तों आपका Huroob वहां पर remove कर दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों यहां पर अगर आप लोगों के ऊपर Huroob लगा हुआ है तो Huroob लगने के 60 दिन के अंदर ही आप अपना फाइनल एग्जिट लगवा सकते हैं। अगर 60 दिन के अंदर ही आपका फाइनल एग्जिट लग जाता है तो यहां पर आपके ऊपर बैन नहीं लगता है। आप Saudi Arab से फाइनल एग्जिट पर जाकर दोबारा किसी New Visa पर Saudi Arab में आ सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर अगर आप लोग इन सारे रूल्स को फॉलो नहीं करते हैं तो यहाँ पर एक रास्ता आप लोगों के पास और बच जाता है, वो है Saudi Arab की मिनिस्ट्री ऑफ लेबर में रिपोर्ट करना, यानी कि Saudi Arab की मिनिस्ट्री ऑफ लेबर में जब आप लोग रिपोर्ट करेंगे तो वहाँ पर वो लोग आपको पकड़ लेंगे। पकड़ने के बाद वो लोग आपको डिटेंशन सेंटर में जा लेंगे। वहाँ पर जब आपका टाइम पूरा हो जाएगा तो वो लोग अपने हिसाब से आपको आपकी कंट्री को डिपोर्ट कर देंगे। लेकिन आपको एक बात ध्यान में रखनी कि जब गवर्नमेंट के द्वारा आप लोग डिपोर्ट किए जाएंगे तो आपके ऊपर पाँच साल का बैन जरूर लगेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों के पास एक रास्ता और बच जाता है कि आप लोग कोर्ट के थ्रू अपने ऊपर लगाए गए Huroob को remove करवा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर सबसे पहले आपको यह प्रूव करना पड़ेगा कि कोर्ट में जो आपके ऊपर Huroob लगाया गया है वो किसी गलत इंटेंशन से लगाया गया है और आपका जो कफिल वो आपके साथ नाइंसाफी कर रहा है, इसलिए आपके ऊपर Huroob लगा दिया गया है। इसके बाद आप अपने Huroob को कोर्ट के द्वारा भी यहाँ पर remove करवा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर अगली अपडेट Saudi Arab के muroor यानी कि Saudi Arab के ट्रैफिक डिपार्टमेंट की तरफ से, और ये अपडेट उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो लोग Saudi Arab में किसी ड्राइवर के visa में यहाँ पर काम करते हैं या फिर जो लोग न्यू हैं और Saudi Arab में किसी ड्राइवर के प्रोफेशन में आना चाहते हैं। दोस्तों यह जो अपडेट है Saudi Arab में कार ड्रिफ्टिंग को लेकर है। यहाँ पर Saudi Arab के muroor ने बताया है कि अब अगर Saudi Arab में कोई भी बंदा कार ड्रिफ्टिंग करता पकड़ा जाता है तो उसके ऊपर ये सारी पेनल्टीज लगाई जाएंगी। यहाँ पर दोस्तों muroor ने सबसे पहले नंबर पर बताया है कि अगर Saudi Arab में कोई बंदा सबसे पहली बार कार ड्रिफ्टिंग करते पकड़ा जाता है तो उसकी जो वाहन है, उसकी जो गाड़ी वो पंद्रह दिन के लिए जब्त कर ली जाएगी, यानी कि सीज कर ली जाएगी। उसके बाद में उस बंदे के ऊपर बीस हजार रियाल का जुर्माना लगाया जाएगा। इसके साथ साथ ही उस बंदे को कोर्ट को भी रिफर कर दिया जाएगा कि उस बंदे को सजा भी हो सके। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर muroor ने एक चीज और बताया कि अगर आप सेकेंड टाइम यानी कि दूसरी बार भी ऐसा ही करते पकड़े जाते हैं तो आपके ऊपर चालीस हजार रियाल का जुर्माना लगाया जाएगा और आपकी जो गाड़ी वो एक महीने के लिए जब्त कर दी जाएगी। इसके अलावा आपको कोर्ट को भी रिफर किया जाएगा जिससे कि आपको सजा भी हो सके। लेकिन यहाँ पर muroor ने एक चीज़ और क्लियर कर दी है कि अगर आप तीसरी बार भी ऐसा करते पकड़े जाते हैं तो यहाँ पर आपका जो वाहन उसको जब्त कर लिया जाएगा, प्लस आपके ऊपर साठ हजार रियाल का जुर्माना भी लगाया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर muroor ने एक चीज को और क्लियर कर दिया है और बताया कि अगर कोई भी कार यहाँ पर रेंट पर यानी कि किराए पर ला के कोई भी बंदा चला रहा है या फिर कोई चोरी की कार है तो ऐसी कारों को यहाँ पर muroor के द्वारा जब्त नहीं किया जाएगा। लेकिन हो सकता है कि इन गाड़ियों को उस टाइम पे जो चला रहा है उसके ऊपर डबल जुर्माना या फिर ट्रिपल जुर्माना भी लगाया जा सकता है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। अगर आपका कोई सवाल है तो हमेशा की तरह कमेंट का सेक्शन खुला हुआ है, अन्यथा मैं मिल जाऊंगा आपको इंस्टाग्राम पर भी, यहाँ पर आईडी आपको दिख रही है।